सदगुरुदेव युगप्रधान आचार्य भगवान के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मार्थी मुनिवृंद, आत्मप्रिय साधक साधिकाओं, हम सभी आध्यात्मिक चिंतन कर रहे हैं। जीव को केंद्रीभूत बना करके 25 बोल में सभी जितने भी तत्व ज्ञान का सारांश हमारे ऋषियों मुनियों ने, संतों ने आगमों में से सूत्र निकाले। जैसे गणित के फॉर्मूले होते हैं, फॉर्मूले अगर आपको याद है तो कैसा भी सवाल हो आप उसको 100% क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। उसी प्रकार इस 25 बोल के अंतर्गत विभिन्न आगमों में से जीव को केंद्रीभूत करके बोलों को संकलित किया। हमको प्रारंभ में रटा दिया जाता है, जैसे गणित में फॉर्मूले रटा दिए जाते हैं, ताकि तुम जब भी प्रश्न सामने आए तो क्षणों में उसके समाधान कर सको। पहाड़े रटा दिया जाते हैं। उस समय हमें लगता है क्यों करा रही है, लेकिन जब हम फील्ड में जाते हैं तो पता चलता है कि इसका फायदा क्या है। ऐसे ही जब अध्यात्म की गहराई में जब प्रवेश करते हैं, जब हम जीव के अंदर शोध करना शुरू करते हैं, तो मध्य में जीव के अलावा जो भी आता है वो पर है या स्व है, इसका भेद करने में ये सहयोग देते हैं। 20 बोल के ऊपर हमने चिंतन किया। 20वें बोल में षट द्रव्यों के 30 भेद के ऊपर विस्तार से चर्चा कल के सत्र में की थी हमने। हमारे शरीर में भी षट द्रव्य समाये हुए हैं। देखो कैसे केंद्रभूत इसमें कौन है शरीर में? जीवास्तिका है। जीवास्तिका इस पूरे शरीर में रह रही है। यत पिंडे तत् ब्रह्मांड, ये बार बार हम सुनते हैं, जो पिंड में है वही ब्रह्मांड में है। ये सारा संसार षट द्रव्यों से बना है। और वर्तमान में हमारा ये जो शरीर है इसको लोक प्रमाण बता दिया। लोक का नक्शा बता दे तो व्यक्ति को खड़ा करने का शेप दे देते, दोनों पांव फैले हुए हैं, कमर के ऊपर हाथ रखे हुए हैं और सिर तक का जो पोस्चर है उसको लोक का नक्शा बता दिया। और लोक में षट द्रव्य हैं, हमारे शरीर में भी षट द्रव्य हैं। षट द्रव्य कैसे हैं उसके ऊपर हम चिंतन करेंगे। केंद्रभूत है जीवास्तिका है। जीव है, जीव को सहयोग करने के लिए, जीव को सहयोग करने के लिए पुद्गलास्तिकाय। जीव को रहना है तो कहाँ रहे? तो एक पुद्गल का शेप मिल गया, एक आकार मिल गया। क्या मिल गया? पुद्गल का शेप मिल गया, एक आकार मिल गया। वो आकार किसका बना हुआ है? पुद्गलास्तिकाय का। जिसका स्वभाव क्या है? पुद्गल का स्वभाव क्या है? सड़ना, गलना, बदलना, परिवर्तनशील जिसका धर्म है। हाँ, उधर चले जाओ, पीछे कुर्सी पे चले जाओ। सड़ना, गलना, बदलना जिसका धर्म है, ऐसे पुद्गलास्तिकाय का एक शेप मिल गया। अब इस शरीर में ये दो तत्व मुख्य हो गए जो दिख रहे हैं, क्रियाएं दिख रही है, लेकिन इसके साथ में बाकी के चार द्रव्य भी काम कर रहे हैं। धर्मास्तिकाय के सहयोग से इस साढ़े तीन हाथ की काया के लोक में पुद्गलों को भ्रमण करना होता है, जीव को भ्रमण करना होता है, आत्म प्रदेशों को भ्रमण करना होता है। तो सहयोग कौन दे रहा है गति के लिए? धर्मास्तिकाय। अंदर धर्मास्तिकाय है, वो आपको सहयोग दे रही है गति देने के लिए। भीतर में आत्म प्रदेश ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, सब तरफ भ्रमण कर रहे हैं। कार्मण शरीर निकल निकल करके आत्म प्रदेशों पर आ रहा है, उनको जो गति देने का कार्य वो कर रहा है धर्मास्तिकाय। और जब आप ध्यान में जाकर के ठाणेनम मौनेनम जानेनम हो जाते हैं, ठाणेनम मौनेनम जानेनम हो जाते हैं, सब कुछ स्थिर हो जाता है। जीव जीव में स्थित हो जाता है, पुद्गल पुद्गल में स्थित हो जाते हैं, और सारे द्रव्य अपने अपने स्वभाव में स्थित हो जाते हैं। स्थित होने में सहयोग कौन दे रहा है? स्थिर गुण किसका है? स्थिर गुण किसका है षट द्रव्यों में? अधर्मास्तिकाय, जो आपको एक जगह पे ठहरने में सहयोग देती है परोक्ष रूप से। तो हमको परोक्ष रूप से इसमें अधर्मास्तिकाय ने क्या किया? ठहरने में जीव अपने स्वभाव में स्थित हो गया, जड़ अपने स्वभाव में स्थित हो गया, पुद्गल, और धर्मास्तिकाय भी उस समय शांत है, गति नहीं कर रही है, और अधर्मास्तिकाय मुख्य हो। अब जब आपको स्पेस चाहिए, क्या चाहिए? सबको स्थान कौन दे रहा है? इन पांचों द्रव्यों को स्थान कौन दे रहा है? शरीर के अंदर भी आकाश है, शरीर के बाहर भी आकाश है। आकाश नहीं हो तो आपका हाल क्या हो?
इसलिए हमेशा सभी लोग बोलते हैं भोजन हमेशा एक बटा दो हिस्सा ही करो। कितना? आधा
भोजन करो और आधा हमेशा खाली रखो। किस लिए खाली रखो? स्पेस चाहिए, आकाश तत्व चाहिए, इसलिए उपवास कराते हैं। आजकल के साइंटिस्ट रिसर्च करके बताते सोलह घंटे का उपवास करो। वो क्या है?
सोलह घंटे का उपवास मतलब इतनी देर आपने कुछ डाला नहीं तो आपको वहाँ पे आकाश प्रदेश मिलेगा, पुराना सब कचरा, मल, पानी, यूरिन, गैस सब बाहर निकलेगी। आकाश में हमारे शरीर में तीन प्रकार का मल इकट्ठा होता है, ठोस मल, लिक्विड मल और गैस रूप में मल। ठोस नीचे से निकल जाता है, लिक्विड भी पसीने में और यूरिन में निकल जाता है, और गैस कहाँ उठती है? नीचे जाती है, ऊपर जाती है। अगर वो अधोवायु नीचे से निकल जाए फिर तो ठीक है, नहीं और बाकी के पांच जो गैस है जिसको हम पंच प्राण कहते हैं, पंच प्राण, एक प्राण नीचे से निकलता है, चार प्राण पूरे शरीर को चलाने में सहयोग देते हैं। उन चार प्राणों में जाके वो अपान वायु भी मिक्स हो जाती है, यानी नीचे से ऊपर उठती है। आकाश में क्या दिख रहा है आपको, जो ब्लू ब्लू दिख रहा है, आकाश का कोई रंग है क्या? जो दिख रहा है वो सब क्या है? गैसेस है। हमारे शरीर में भी अंतिम आकाश यहाँ पे सिर पे, नीचे से ऊपर उठ के जहां जहां उसको स्पेस जगह मिलती है, खाली जगह मिलती है, वहां पे जाके क्या जमा हो जाती है? विभिन्न प्रकार के प्राण वायु घूमती रहती है और ठहर जाती है, जिसको पंच प्राण को नाम दिया है उदान, व्यान, अपान, समान, है ना, ऐसे पंच प्राण हैं जो हमारे इसमें भ्रमण करते रहते हैं। शरीर जो चल रहा है तो शक्ति जो चाहिए वो प्राण से मिलती है, और भोजन जो कर रहे हो उस भोजन में अगर प्राण नहीं है तो खाली आपकी पुद्गलों की पूर्ति हो रही है, जीवित रहने के लिए जो ऊर्जा चाहिए, एनर्जी चाहिए, वो नहीं मिल पाती। इसलिए कहते हैं ऊर्जावान भोजन करो, मृत भोजन मत करो। मृत भोजन कौन सा है? जिसमें ऊर्जा कुछ भी नहीं है, खाली बस पुद्गल को, स्वाद को, लालोबाई को कुछ मिल रहा है। जीवंत भोजन कौन सा है? जो अग्नि पे चढ़े बिना नेचुरल उसमें प्राण ऊर्जा है। जितने भी जूसेस हैं, फल हैं, फ्रूट्स हैं, इनमें क्या है? स्वाभाविक रूप से प्राण ऊर्जा है जिसको आपने उबाला नहीं है, आग पे चढ़ाया नहीं। आग पे चढ़ा दिया मतलब उसके अंदर का जितना भी जीवंत तत्व था वो सब खत्म हो गया। हमारे यहाँ पे प्रासुक करने के लिए सिर्फ अग्नि ही नहीं है, अग्नि तो उन तत्वों के लिए जलाई जिसको अगर आप कच्चा खा जाओगे तो आपके पेट में क्या हो जाएगी, बीमारी हो जाएगी, पच नहीं पाएगा। तो उन चीज़ों को अग्नि में पका करके, बॉइल्ड करके बिल्कुल सॉफ्ट करने के लिए खा। लेकिन जो तत्व नेचुरल हैं और शरीर को नुकसान नहीं करते, उनको प्रासुक करने के अनेक तरीके बताए। एक द्रव्य में दूसरा द्रव्य मिल जाए तो प्रासुक हो जाता है, एक द्रव्य में दूसरा द्रव्य मिल जाए तो प्रासुक हो जाता है। तो ऐसे अनेक तरीके हमारे यहाँ आगमों में बताए हैं और सब लोग उसका प्रयोग करते भी हैं। अग्नि सबसे बड़ा शस्त्र है। क्या है? अग्नि सबसे बड़ा शस्त्र है। तो शस्त्र परिणत होने का मतलब नहीं कि सिर्फ अग्नि पे जाकर ही वो होगा, बाकी जिस जिस लेवल पे है उस उस लेवल पे वो परिणत हो जाता है। तो बात चल रही थी षट द्रव्य इस शरीर में। पृथ्वी हमारा जो जड़ तत्व है, शरीर जो बना हुआ है, कल हमने चर्चा की थी, पृथ्वी तत्व हमारे शरीर में केवल तीस प्रतिशत चाहिए। जितने धरती के ऊपर पृथ्वी है उतने ही यत पिंड है तत् ब्रह्मांड है, इतने ही शरीर में। बाकी सब शरीर में क्या चाहिए? लिक्विड चाहिए। और हम तीस परसेंट तो लिक्विड भी नहीं देते हैं और सेवेंटी परसेंट लालो भाई के अनुसार जहाँ मिल जाए, और भारत में या दुनिया में कहीं पे भी जाओ, सबसे सस्ता कार्य क्या है? मुफ्त की माल बांटो और लोगों को आदि बना दो। और जहाँ मुफ्त का मिलता है वहाँ पे आप रोगी बन के आते हो, स्वस्थ बन के आते हो। चाहे वो स्थानक की गौतम प्रसादी हो, चाहे वो शादी का हो, चाहे परिवार के रिश्तेदार की पार्टी हो, वहाँ पे आप स्वस्थ होके आते हो, रोगी होते हो? क्यों होते हो? घर पे कभी रोज खा के रोगी होते हो? घर पे वही भोजन खा रहे हो, लेकिन वहां पे आपको पता है अपनी एक सेटिंग है, प्रमाण से उसी तरीके से शरीर के अनुसार लेते हैं। और वहां जाते ही आपकी परीक्षा होती है मन की, और बुद्धि कहती है आज का दिन अवसर मिला है, देख लो, घर पे आज किसी का कंट्रोल नहीं है, और मन चालू हो जाता है और उल्टा सीधा शरीर के अनुकूल प्रतिकूल एक दूसरे के विरोधी आहार सब, और प्रमाण से कम करते कि ज़्यादा करते? जो प्रमाण से ज़्यादा करते वो सब रोगी हो जाते हैं। और वहाँ जाकर के भी जो अपना विवेक रखते हैं, अपना संयम रखते हैं, अपनी मर्यादा से अपने स्वास्थ्य को, अपने शरीर को ध्यान में रखते हुए उनोदरी करते हैं, वृत्तियों को संक्षिप्त करते हैं, वो तो वहाँ से सुरक्षित निकल जाते हैं। और जिनके मन पे कंट्रोल नहीं है, वृत्तियों पे कंट्रोल नहीं है, वो क्या बन जाते हैं? रोगी बन जाते हैं। तो ये षट द्रव्य अपने शरीर में भी घटित करो। धर्मास्तिकाय गति दे रही है, अधर्मास्तिकाय स्थिर रहने में सहयोग दे रही है, आकाश आपको स्पेस दे रहा है। काल बचपन से लेके जवानी से लेके बुढ़ापे पर में जो परिवर्तन हो रहा है उसमें कौन है? निमित्त काल है। काल अपने आप में द्रव्य नहीं है क्योंकि उसमें अस्थि नहीं है, प्रदेश नहीं है, काल एक निमित्त है। इसलिए पंचास्तिकाय कहा, षटास्तिकाय नहीं कहा। अस्तिकाय पांच है, द्रव्य छह है।
और जीवास्तिकाय में जीव स्वयं अपने आप में एक स्वयंभू है, और जीव जब अपने स्वभाव में स्थित हो जाता है तो केवली जैसा रहता है। स्थित रहने में सहयोगी है अधर्मास्तिकाय, और जीव जीव में स्वभाव में स्थित रहता है। और हमारी सबकी साधना क्या है? जड़ और जीव का भेद करो, यानी षड द्रव्यों में भेद करो, ये अलग ही है, कभी एक दूसरे में मिक्स हुए नहीं, हो नहीं सकते, साथ रहते हैं। जैसे परिवार में आप दस लोग साथ रहते हैं, पर कोई एक, एक आत्मा के दूसरी आत्मा में घुस जाते हैं क्या? एक शरीर के दूसरे शरीर में भी नहीं घुस जाते। राग भाव में एक दूसरे के मन में बसते हो, और जिस दिन उस, उसके राग की पूर्ति न करो, उस दिन क्या होता है? कोई भी हो, पति हो, पत्नी हो, माँ हो, बेटा हो, गुरु हो, शिष्य हो, ऑफिस में आपका कुलीग हो, मैनेजर हो, कोई भी हो, आपके अनुकूल न चले तो द्वेष, और द्वेष होते ही भूत पीछे लग जाता। द्वेष यानी क्या? भूत। राग और द्वेष दो भूत है, ये दो ही आपको घुमा रहे। वो देवी देवता वाले भूत आपको कुछ नहीं करते, वो तो उनका अपना संसार है, वो अपनी गति से चल रहे। पर तुमने जिसके साथ अटैचमेंट कर ली, ये मेरा है, मेरे अनुसार चलना चाहिए, मैं जो कहूँ होना चाहिए, अपनी आज्ञा में चलना चाहिए, वो अनुकूलता राग है और प्रतिकूलता द्वेष है। द्वेष भूत की तरह घूमता रहता है और राग अनुरागी आपको तकलीफ कौन ज्यादा देता है? कौन तकलीफ देता है? अनुरागी तकलीफ देता है कि द्वेषी तकलीफ देता है? बोलो डॉक्टर साहब। अनुरागी कि द्वेषी? हमको ऐसा लगता है कि अनुरागी तकलीफ, द्वेषी तकलीफ दे रहा है, हमको ऐसा लगता है कि बीमारी तकलीफ दे रही है, पर सबसे ज्यादा आत्मा की याद कहाँ पे आती है आपको? बीमारी में याद आती है या अनुकूलता में याद आती है? जब शरीर एकदम स्वस्थ है, हर तरफ से वाह वाह हो रही है, जय जयकार चल रहे हैं, जिधर जाओ उधर, जिधर हाथ डालो उधर कमाई कमाई, नाम ही नाम है, तब आत्मा याद आती है? या जब बुखार आ जाता है, बीमारी आ जाती है, क्रोनिक बीमारी आ जाती है, तब आत्मा याद आती है? तो उपकारी कौन है हमारा? पुण्य उपकारी है कि पाप उपकारी है? हम आज तक सब क्या कर रहे हैं? भगवान पाप उदय में नहीं आए, पुण्य जितना चाहिए दे दो, अनुकूलता मुझे हमेशा मिलती रहनी चाहिए, प्रतिकूलता कभी ना आए जीवन में। लेकिन भगवान कहते हैं, देखा जा रहा है कि प्रतिकूलता में तुमको आत्मा की याद ज्यादा रहती है और अनुकूलता में तुम प्रमाद में रहते हो, भूल जाते हो, दिनों, घंटों, महीनों, बरसों तक तुमको अपने जीव की याद नहीं आती। और अभी एक झटका लग जाए तो सब याद आ जाते हैं, ऊपर से नीचे तक जितने देवी देवता, भगवान, गुरु, और अगर आत्मार्थी हो तो सीधा आत्मा में घुस जाओगे। कल शीतल अपना अनुभव बता रही थी कि प्रतिकूलता में मुझे कितना भेद ज्ञान हुआ, वो क्षण याद करती हूँ तो अब भीतर से एक अति आनंद आता है।
जब डॉक्टर ने कह दिया कि अब जब तक ये इलाज पूरा नहीं हो हाथ पैर हिलेंगे नहीं, बिल्कुल बांध के रख दिए, हिला दिया तो गड़बड़। ऑपरेशन के दरमियान भी नहीं, ऑपरेशन के बाद भी कितने 10-11 दिन, कितने बोले, 5 दिन तक। अब 5 दिन का कायोत्सर्ग कैसा होता है देखो, 5 मिनट में आपको नानी याद आती, 5 घंटे में आ जाती है। 5 दिन और ऑपरेशन के दरमियान हाथ पैर बांध के रख दिए, हिलाना नहीं डुलाना नहीं, अगर हिलाए डुलाए गड़बड़ की तो फिर गए, कोई गारंटी। तो आत्म ध्यान की हुई थी, भेद विज्ञान था, तो उस समय उस भेद ज्ञान में, उस कौशल में, उस स्वस्थिति में रही। तो वो कहते वो अनुभव आज भी याद करते तो एक अलग ही अनुपम अवस्था थी, और वो सारी अब अनुकूलता में नहीं याद आती। तो प्रतिकूलता जब आए तो वरदान समझने का, अभिशाप नहीं। जीवन में जब जब प्रतिकूलता आए तो वरदान समझने का कि जीव के कल्याण का समय आया है, और भारी से भारी पत्थर जैसे पाप कर्म है वो निकलने का समय आया है। और वो निकल जाएंगे तो हल्के होंगे कि भारी होंगे? और मोक्ष के निकट जाओगे कि मोक्ष से दूर जाओगे? मोक्ष के निकट जाओगे। और सारी साधना हम किस लिए कर रहे हैं? हम साधु बने तो किस लिए बने? आप श्रावक बने तो किसके लिए बने? आप शिविर में जाके आ रहे तो किस लिए जा रहे हैं? कि जो दबे हुए कर्म है वो सब निकल के आए और मैं उन कर्मों को स्वभाव में रह करके क्या करूं, क्षय कर जाऊं। तो 21वें बोल में राशि है 2। कितनी राशि आपके पास? कितनी राशि है? अमाउंट, वो अमाउंट नहीं है। राशि यानी 2, जीव राशि अजीव राशि। राशि किसे कहते हैं? वस्तु के समूह को राशि कहते हैं। वस्तु के समूह को राशि कहते हैं। वस्तु यानी पदार्थ, पदार्थ यानी द्रव्य, पदार्थ यानी द्रव्य। तो दो द्रव्य मुख्य है, जीव और अजीव। धर्मास्तिकाय अधर्मास्तिकाय, आकाश, काल और पुद्गल कौन सी राशि में आएंगे? जीव में आएंगे, अजीव में आएंगे? सोच रहे आधे आधे। अजीव राशि में। और जीवास्तिकाय बस दो ही राशि है, बाकी राशि की तरफ ध्यान मत देना। बैंक में कितना है, म्यूचुअल फंड में कितना है, स्टॉक में कितना है, बिल्डिंग में कितना है, वो कुछ तुम्हारे काम आने वाला नहीं है। वो सब अजीव राशि में ही है। किसमें है? वो सब अजीव राशि में है। और अजीव राशि सब पर है और पराई है, सहयोगी है। जीव को, ऐसे जीव को इस आवास निवास स्थान में रहने में ये जड़ पुद्गल का पिंड सहयोगी है, वैसे ही ये इस जीव को यहाँ पे विचरने में ये अजीव राशि पुद्गल को काम आने वाली है। जीव को तो जरूरत नहीं है, पर पुद्गल को काम आने वाली है सहयोगी साधन के रूप में।
तो जीव राशि के पाँच सौ तिरसठ बताए। सबसे बड़ा बोल, साधु साधु परीक्षा लेते हैं हमारी। मैं वैराग्य काल में गया तो उपाध्याय रमेश मुनि जी और नरेश मुनि जी ने मेरी परीक्षा ली। बोले सबसे बड़ा बोल कौन सा है पच्चीस बोल में? तो मुझे तो यहाँ पे भगवान के सानिध्य में था तो मुझे सारा पता था। मैंने कहा सबसे बड़ा बोल इक्कीसवां बोल। कौन सा बोले? अब ये देखा जाए तो छोटा सा है, इक्कीसवें बोले राशि दो, जीव राशि अजीव राशि, लेकिन सबसे बड़ा क्यों? कि इसमें पूरा ब्रह्मांड समा गया, पूरा ब्रह्मांड इन दो बोल में समा गया, जीव और अजीव। अब इसका विस्तार करेंगे तो जीव के पाँच सौ तिरसठ भेद, अजीव के पाँच सौ साठ भेद। ये भेद ज्ञान में काम आएंगे। किसके लिए काम आएंगे? आपको भेद किसका करना है? जीव और जड़ का। जब आपको मालूम पड़ेगा जड़ कहाँ कहाँ है, जड़ कैसा है, जड़ क्या क्या है, और जितना भी जड़ है वो पर है, पराया है, वो अजीब राशि है। और जीव कहाँ कहाँ है, कैसा है, और जीव में और उनमें क्या अंतर है, दोनों में भेद कर लोगे और अभेद दृष्टि से सब जीव को समान समझोगे और सभी जड़ को जड़ समझोगे तो हर समय आपका भेद ज्ञान चलता जाएगा। केवल ज्ञान पाने के लिए करना क्या है? तीन स्टेप पे पार करनी है। कितनी? तीन स्टेप पार करनी। बताओ कौन कौन सी? जीव से शिव बनने के लिए, आत्मा को केवल ज्ञान तक पहुंचाने के लिए तीन स्टेप पार करनी। बोलो कौन सी? जीव अजीव का ज्ञान होना, जीव को स्थिर करना। हाँ एक मिनट, एक आपका पूरा बोलो। हाँ, मिथ्यात्व को त्याग करना। हाँ बोलो, त्याग, त्याग, वैराग्य और वीतरागता, ये तीन स्टेप है। वेरी गुड। और बोलो, शुक्ल ध्यान। और बोलो, ये परावर्तना है। तुम दस दिन में जो सीख के आए ना उसकी परावर्तना है। भेद विज्ञान, आत्मज्ञान, केवल ज्ञान। बहुत अच्छा, सुंदर। और बोलो, तीन स्टेप पार कर ली तो केवल ज्ञान हो जाएगा। हाँ, उदय में आए कर्म को पूर्णता से स्वीकार करना। हम्म, कर्म सिद्धांत को विश्वास रखना, पिंड को पराया मानना और स्व को स्व में स्थित करना। बहुत सुंदर। देखिए बेसिक जो है, शुरुआत जो आधार है, नींव है, वो है जड़ और जीव का अभेद।
क्या है? जड़ और आज तक हम अनादिकाल से घूमे हैं तो उसका एक ही कारण है कि हमको जड़ जीव का भेद मालूम नहीं था। क्रियाकांड खूब किए, तपस्या खूब की, साधुपना खूब पाला, धर्म के उपदेश खूब सुने, खूब सुनाए, लेकिन जड़ और जीव का भेद नहीं होने से हमारी यात्रा ही शुरू नहीं हुई। पुण्य और पाप में ही उलझते रहे, कभी पुण्य कभी पाप, कभी पुण्य और कभी भेद। विज्ञान बेसिक है और उसमें परिपूर्णता लाने के लिए भेद की जगह भेद, अभेद की जगह अभेद। भेद ज्ञान में परिपूर्णता लाने के लिए क्या करना है? भेद की जगह भेद, अभेद की जगह अभेद। कैसे करोगे? हाँ, भेद, हाँ, भेदों को समझकर किसकी तरफ जाना? हाँ, भेदों को समझकर अभेद की तरफ जाना। यानी भेद सारा का सारा जड़ और जीव का भेद करके जितना पर है पराया है उसको हर समय आपको बोध बना रहे कि ये पर है पराया है, और अभेद दृष्टि से मैं जीव था, जीव हूँ, जीव ही रहूँगा। दो, और हर समय जिधर देखूं उधर जीव, और अपने में जीव को ही ध्यान दो। और हर समय इसी साढ़े तीन हाथ की काया में ही काम करना है। तो साढ़े तीन हाथ की काया में भेद बना रहे जड़ का, और अभेद में जीव जीव में स्थित रहे। जीव जीव का ध्यान करे, जीव जीव में चिंतित करे। और तीसरा जो है ये, इसमें जब परिपक्वता आ जाएगी, परिपूर्णता आ जाएगी, तो तीसरा पॉइंट जो है वो है कर्म सिद्धांत को स्वीकार करके क्षय की धारा अखंड चलानी। किसकी चलानी? क्षय की धारा अखंड चलानी, क्योंकि एक कर्म भी रह गया तो मुक्ति नहीं है, केवल ज्ञान नहीं है। केवल ज्ञान के लिए कार्मण शरीर में गाती कर्म टूटने जरूरी है। कौन से कर्म? और गाती में कौन है सबसे बड़ा बाधक? मैं और मेरा, मैं और मिथ्यात्व वाला मैं, और मेरा जो पर है यानी अजीब है, पुद्गल है, उसको मिथ्यात्व में आकर के अपना मान लिया है। नहीं, आपके मानने से वो आपका हो भी नहीं गया, आपको भ्रम हो गया ये सामने वाला बंगला मेरा है, तो आपके मानने से हो गया क्या? लेकिन जब पेपर निकाल के देखोगे तो मालूम पड़ेगा वहां मालिक कोई और बैठा हुआ है, तो आपका भ्रम टूट गया। भ्रम टूट गया मतलब आपका है ही नहीं। आपको भ्रम था तब वो आपका था क्या? भ्रम टूट, भ्रम तोड़ना है। किसको तोड़ना है? मैं बहुत बढ़िया जो भगवान कई बार दृष्टांत देते हैं, सांप वाला दृष्टांत। रस्सी को सांप समझ लिया, भ्रम तोड़ने में कितनी देर लगी? कल परसों एक बहन ने आई पूछी कि आलोचना प्रतिक्रमण करने से हमारे कर्म कैसे टूट जाते हैं, इतने हमने कर्म किए। मैंने कहा आलोचना प्रतिक्रमण है क्या, ये पहले समझो।
मिथ्यात्व से समकित में आने के बाद जो भ्रम में मैंने मान लिया था ये मेरा है, ये मैंने किया, मैं क-, मैं कर रहा हूँ, वास्तव में तो इस जीव ने कुछ किया ही नहीं। वास्तव में जीव ने तो कुछ किया ही नहीं, जीव की करने की क्षमता ही नहीं, जीव कुछ कर ही नहीं सकता। तीनों काल में जीव ने कुछ किया क्या बताओ? भूतकाल में कुछ किया जीव ने? भविष्य में कुछ करेगा जीव में? वर्तमान में जीव कुछ कर रहा है? तो उसकी बीइंग ही नहीं है, उसकी क्षमता ही नहीं है, उसका धर्म ही नहीं है, तो वो कैसे कर सकता है? उस भ्रम को तोड़ा है हमने। आलोचना प्रतिक्रमण में हमने क्या किया है? आलोचना का मतलब है आत्मा की साक्षी से लोचन, यानी अपने आप को देखा कि मैं तो जीव हूं और भ्रम में मैंने अपने आप को शिरीष मुनि मान लिया, तो शिरीष मुनि ने सब किया, वो मैंने अपना मान के रखा है। अब मेरा भ्रम टूट गया कि वो रस्सी है और ये सांप अलग है, रस्सी सांप था ही नहीं, तो मैंने सांप मान करके कम कभी लेके आ रहा हूँ, और जैसे मेरा यहाँ से भ्रम टूटा, मैं सांप नहीं हूँ, ये सांप नहीं है, ये तो रस्सी का टुकड़ा है, तो आपको भय भगाने के लिए कुछ किसी देवी देवता को लाना पड़ा, किसी औजार को लाना पड़ा, अपने आप ही भाग गया। ऐसे ही जिस दिन आपको आलोचना करते करते भ्रम टूट जाएगा, प्रतिक्रमण करते करते टूट जाएगा कि ये सारी गलतियां इस शिरीष मुनि ने की, भूत में भी की, वर्तमान में भी की, तो ये मैं जीव तो इसमें खाली दृष्टा था, दृष्टा हूँ, दृष्टा ही रहूंगा, मैंने कुछ किया ही नहीं, तो मैं इसके कर्म साथ लेके क्यों जाऊं? तोड़ना है तो किसको तोड़ना है? भ्रम को तोड़ना है। और मैंने वो भ्रम को एक क्षण में आलोचना में और प्रतिक्रमण में तोड़ दिया, और तदुभय दोनों भी कर लिया, आलोचना भी कर लिया, प्रतिक्रमण भी कर लिया, तदुभय दोनों भी कर लिया, और आगे के लिए क्या रख लिया? विवेक। विवेक का मतलब क्या है? होश। होश का मतलब क्या है? हर समय ये भान रहे कि मैं जीव हूं, जीव जीव का कार्य कर रहा है, जड़ जड़ का कार्य कर रहा है, जीव जीव का कार्य कर रहा है, जड़ जड़ का कार्य है, दोनों का भेद हमेशा बना रहे। जैसे ही बेहोशी आएगी, संस्कारवश, आदतवश, वृत्तिवश, पुनः होश में आके वापस आ जाओ, फिर आलोचना कर लो, क्या कर लो, फिर आलोचना कर लो। जितने क्षण बेहोशी में गए वो मेरा भ्रम था, पुरानी आदत से, वृत्ति से मैंने अपने को जड़ मान लिया और मैंने जाकर के इतना समय प्रमाद में खो दिया। उसका पुनः होश में आकर के क्या करता हूँ? आलोचना करता हूँ, प्रतिक्रमण करता हूँ, प्रायश्चित करता हूँ, पुनः स्वभाव में आता हूँ, आगे के लिए फिर विवेक रखूंगा। और इतने विवेक से नहीं चलता है तो फिर आगे जाकर के क्या करते हैं, इस मन को दंडित करने के लिए इसको प्रायश्चित देते हैं कि मन, अगर तेने आगे से गलती करी तेरे को उपवास करूंगा, पूरा दिन तेरे को भूखा मिलेगा, पूरा दिन तेरे को मनोरंजन नहीं मिलेगा, पूरा दिन तेरे को ये चीज नहीं मिलेगी। जब आपके सामने, मन के सामने, आपके सामने बहुत सारी मनपसंद चीजें पड़ी हुई है, मन कहता है ये भी खा लो, ये भी खा लो, ये भी खा लो, और डॉक्टर ने आपको कह दिया कि आपको ये बीमारी है, अगर इसको हाथ लगाया तो ओम नमः शिवाय हो जाओगे, फिर खाओगे?
मन है खाने का, देखने का, लेकिन सामने उससे पावरफुल डंडा आ गया। अगर जीवित रहना है, इस शरीर में रहना है, तो इन चीजों को हाथ मत लगाओ। लगाते हो फिर? क्योंकि मन को दंड मिल रहा है वहां पे। अगर तेने खाया तो तेरे को इतना बड़ा दंड मिलेगा। ऐसे मन को अनुशासन में लाने के लिए हमारे आचार्यों ने दस प्रकार के प्रायश्चित में आगे दंड बताए। अगर इतने से काम हो जाए तो कुछ करने की जरूरत नहीं। बहुत सारे प्रायश्चित खाली आलोचना, गुरु के समक्ष जाकर के पहले तो अपनी आत्मा की साक्षी में स्वीकार कर लो, प्रतिक्रमण कर लो, उतने से ही हो गया काम। फिर भी पावरफुल है, कोई ऐसा विचार बार बार परेशान कर रहा है और बार बार वो वृत्ति बन रहा है, तो फिर प्रत्यक्ष गुरु के सामने जाओ, ताकि वहाँ अहंकार टूटेगा, वहाँ अपनी आप को नग्न करना पड़ेगा। आलोचना का मतलब क्या है? अपने आप को नग्न करना, पहले तो अपनी आत्मा के सामने और फिर किसी और पर के सामने। कितना करे चाहिए। आलोचना हर कोई नहीं कर सकता है, साधु बनने के बाद भी नहीं कर सकते। और आलोचना करने के बाद इतने हल्के हो जाते हैं कि आप देखोगे कि इतने अच्छे रिलेशन हो गए मेरे जिस व्यक्ति के सामने मैंने आलोचना की, नहीं तो उसके और बीच में मेरे मन में एक भ्रम और भय बना रहता था। लेकिन जैसे आपने आलोचना की आप हल्के हो जाओ। इसलिए कोई भी सामायिक करने के पहले आलोचना करते हैं, करते नहीं करते? बोलो, कौन से पार्ट से करते हैं? इच्छा कारण, वहाँ पूरा उपयोग सहित होश पूर्वक करो। ऐसे नहीं खाली फटाफट रूटीन पूरा कर लिया, इच्छा कारण तसूत्री फटाफट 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 नहीं, होश पूर्वक इच्छा कारणम संधि स भगवम इरिया वह्यम, यानी यहाँ सामायिक में प्रवेश से पहले जो कुछ मैंने क्रिया की, चल गमना गमन चलने फिरने में, जहाँ जहाँ जो जो क्षण मेरे प्रमाद में, विवाह में, बेहोशी में, मैं जीव जहाँ नहीं था, बेहोशी में था, उसकी मैं क्या कर रहा हूँ, आलोचना कर। ये भेद ज्ञान के साथ पढ़ो इन पाठों को तो आपको इसके रहस्य मिलेंगे। अब आप सब आत्मार्थी साधक हो गए हो, हर पाठ को भेद विज्ञान के साथ उसके रहस्य को देखो तो हर जगह केंद्रीभूत जीव है। जैसे अभी 25 बोल में हमने देखा, सब जगह केंद्रीभूत जीव है। इच्छा करण में देखो केंद्रीभूत जीव है, तत्सूत्री में देखो केंद्रीभूत जीव है, करे में बनते में देखो केंद्रीभूत जीव है, नमोथणम में देखो केंद्रीभूत जीव है। अरिहंत भगवान जो उस अस्तित्व की ऊंचाई को पहुंच गए हैं उनको मैं नमन कर रहा हूं। वो जीव और मैं जीव में कोई अंतर नहीं है। लोगस को देखो, उसमें केंद्रीभूत कौन है? सिद्ध भगवान। 24 तीर्थंकर जिन्होंने कैसे सिद्ध अवस्था प्राप्त की, उनके जो गुण है वही गुण मेरे में है। तो हर जगह वो भरा पड़ा है। चलिए इस विषय को अब कंक्लूज करते हैं, नहीं तो रह जाएगा ये विषय। जीव राशि, ये दो पाँच सौ तिरसठ भेद वस्तु के समूह को राशि कहते हैं। नारकी के चौदह, यहाँ भेदों की अपेक्षा नारकी में जीव कहाँ कहाँ कैसा कैसा शरीर धारण करता है। जीव तो वही है, अपने कर्म के अधीन जैसा उसने कर्म किया है। जैसे अपने यहाँ पे भी कोई अपराध करता है भारत में कोई अपराध करता है तो उस अपराध की श्रेणियां हैं, जैसा अपराध है ऐसे ऐसे उसकी जेल मिलती है। किसी को तिहाड़ में भेज दिया जाता है, किसी को सेंट्रल में भेज दिया जाता है, किसी को कहाँ भेज दिया जाता है, किसी को किसी कहाँ भेज दिया जाता है, है ना। जैसी जैसा उसका अपराध है उसके अनुसार उसको दंडित किया जाता है। एक राजनेता को पकड़ते हैं तो उसको नजर कैद कर दिया जाता है, सुविधा सारी दी जाती है शरीर की, पर उसके सामने तो जिसका जैसा अपराध है उसके अनुसार, तो यहाँ पे सबसे अपराधी को शरीर मिलता है, क्षेत्र मिलता है, पाप कर्म वाले को नारकी में। नारकी के चौदह भेद बता दिए, सात नारकी के चौदह भेद, उसमें उन जहाँ जहाँ जीव जाता है उसमें उनकी भेद। तिर्यंच के अड़तालीस भेद, तिर्यंच के जहाँ जहाँ जिस जिस गति में जा रहे हैं उनके अड़तालीस भेद बता दिए। मनुष्य के तीन सौ तीस भेद, देवता के एक सौ अट्ठानवे, पाँच सौ तिरसठ भेद का मतलब है इन इन योनियों में, इन इन शरीरों में, इन इन जगहों पे ये जीव अपने कर्माधीन यात्रा करता है। जीव सब जगह एक ही है, अभेद दृष्टि जीव वही है, जीव कहीं नहीं बदला है, लेकिन कर्म अधीन उसको समय समय पे सजा के रूप में अलग अलग जगह पे जेलों में रखा जाता है। इन पाँच सौ तिरसठ प्रकार की जेलों में हम कितनी बार गए, कितनी बार गए? संसारी जीव यात्रा करते करते सब जगहों पर जाके आया। पुण्य किया तो देवता में गया, पाप किया तो नारकी में गया, और पुण्य कम पाप ज्यादा किया तो तिर्यंच में गया, पाप कम पाप ज्यादा और पुण्य कम तो मनुष्य में आया। नहीं, अब सॉरी, पाप ज्यादा और पुण्य कम तो तिर्यंच में गया, और पुण्य ज्यादा और पाप कम तो मनुष्य बना। ये बाकी सारा इसमें विस्तार है, ये आप इसमें विस्तार से पढ़ लीजिए कि कैसे उसके अड़तालीस नारकी के चौदह भेद जो धम्मा, वंशा, शिला, अंजना, रिट्ठा, मग्गा, मागवती, इनके पर्याप्त और अपर्याप्त सात दूनी चौदह बन जाते हैं। तिर्यंच के अड़तालीस स्थावर, एकेंद्री के बाईस पृथ्वी, अप, तेव, वायु के सूक्ष्म और बादर, पर्याप्त और पर्याप्त चार दूनी आठ और आठ दूनी सोलह भेद इनके बन गए। वनस्पति का एक सूक्ष्म साधारण प्रत्येक इनके पर्याप्त और पर्याप्त, इस प्रकार से तीन इंटू दो छः भेद, एकेंद्रिय के कुल सोलह और छः बाईस भेद बन जाते हैं। तीन विकलेंद्रिय के छः बेन्द्रिय, तेंद्रिय, चौरेंद्रिय, इनके भी पर्याप्त और अपर्याप्त, ये कुल मिलाकर के छः भेद बनते हैं। तिर्यंच पंचेंद्रिय के पांच प्रकार के, जल पे चलने वाले, स्थल पे रहने वाले, आकाश में उड़ने वाले, ऊर परिसर भुजा पे रुकने वाले, भुज परिसर, इनके पांच के सन्नी यानी मन वाले, असन्नी बिना मन वाले।
दस भेद ये पर्याप्त और पर्याप्त। कुल तिर्यंच गति के बाईस और छः अड़तालीस, अट्ठाईस और बीस अड़तालीस भेद बनते हैं। तिर्यंच के, नारकी के चौदह, मनुष्य के तीन सौ तीन। आप अकेले एक मनुष्य की जाति हो, ऐसी कितने जाति के मनुष्य हैं? तीन सौ तीन। कैसे भेद किए इनके? तो बताए जितने भी माँ गर्भ से पैदा होने वाले, सन्नी गर्भज, माँ के गर्भ से जिनका जन्म होता है, वो मनुष्य एक सौ एक प्रकार के। एक सौ एक कैसे किए? तो भूमियों की अपेक्षा से। पांच भरत में पैदा होने वाले, पांच ऐरावत में पैदा होने वाले, पांच महाविदेह, पांच तरी पंद्रह, छप्पन अंतर्दीप जहाँ पे केवल युगलीय पैदा होते हैं। कौन होते हैं? है वो भी मनुष्य, वो भी माँ के गर्भ से निकलते हैं, तो छप्पन वो। और तीस अकर्म भूमि जहाँ पे भी युगलीय ही पैदा होते हैं, तीस और छप्पन और पंद्रह मिला टोटल कितने होते हैं? एक सौ एक हो गए। एक सौ एक इसके पर्याप्त और अपर्याप्त, यानी पर्याप्त का मतलब क्या? जिन्होंने छह पर्याप्ति पूरी की वो पर्याप्त, छह पर्याप्ति पूरी करने के पहले जिनका आयुष पूरा हो गया वो अपर्याप्त। छह पर्याप्ति कौन कौन सी है? माँ के गर्भ में आने के बाद जीव छह पर्याप्ति करता है। आहार की पर्याप्ति, शरीर की पर्याप्ति, इंद्रिय की पर्याप्ति, श्वासोश्वास की पर्याप्ति। ये चार कम से कम प्रत्येक जीव में होती है, चाहे एक इंद्रिय है चाहे इनको पूरी कर ले तो पर्याप्त, इसके पहले ही वो आयुष पूरा हो गया तो अपर्याप्त। फिर भाषा पर्याप्ति और श्वासोश्वास पर्याप्ति, ये छह पर्याप्ति पूर्ण करके भाषा और मन, भाषा और मन, ये छह पर्याप्ति जिसकी पूर्ण हो गई वो पर्याप्त, और इसके पहले ही उसका आयुष पूरा हो गया तो वो कितने हो गए? अपर्याप्त। तो ये एक सौ एक भेद तो इस अपेक्षा से हुए, पर्याप्त और अपर्याप्त से दो सौ दो हो गए। और इन्हीं सबके समुच्चय एक सौ एक गर्भस्थ मनुष्य समुच्चय कुल मिलाकर के तीन। समुच्चय का मतलब है इनके जो चौदह प्रकार के अशुचि के स्थान होते हैं उनमें जो जीवों की उत्पत्ति होती है उनको समुच्चय कहते हैं। उनमें गर्भ की आवश्यकता नहीं होती है, संयोग बनता है और वहाँ के जीवों की उत्पत्ति। जैसे मृत कलेवर है, आपका शरीर की अभी आयुष पूरी हो गई और उसको ऐसे के ऐसा छोड़ दिया, तो भगवान फरमाते हैं अंतर्मुहूर्त में यानी अड़तालीस मिनट के बाद उसमें जीवों की उत्पत्ति होनी शुरू हो जाती है, जीव निकलने के बाद। ऐसे ही आप कहीं पर भी ऐसे थूक देते हो, कफ ऐसे ही छोड़ दिया, रास्ते पे पड़ा हुआ है, तो थोड़ी देर में उस कफ के अंदर में जीवों की उत्पत्ति होनी शुरू हो जाती है। इसलिए कहते हैं उस कफ के ऊपर कुछ राख, कुछ मिट्टी ऐसा डाल करके रखो ताकि जिसमें वो योनि स्थान ना बने, उसमें पंचेंद्रिय गर्भ जीव समुच्चय जीव उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसे चौदह प्रकार के स्थान है हमारे, इसीलिए हमारे यहाँ इतना उपयोग और विवेक बताया कि किस प्रकार से असूचि के स्थानों को भी विवेक पूर्वक परटना परठाना जिससे कि जीवों की उत्पत्ति ना हो। तो ये और ऐसी देवता के 198, 303 मनुष्य के हो गए, 48 तिर्यंच के हो गए, 14 नारकी के हो गए, और देवता के 198, 25, 10 भवनपति और 15 परमाधर्मी। नरक में जो होते हैं सबको दंड देते हैं, उनको 15 बोले परमाधर्मी, 15 प्रकार के 15 परमाधर्मी। परमाधर्मी का मतलब परम अधर्मी देव, जो नारकियों के यहाँ जैसे जेल में जे, जेलर की ड्यूटी लगती है तो वो जेलर क्या काम क्या है, कैदियों को बेचारों को सुबह से शाम तक उनको दंडित करने के लिए उनको सूचना देता रहता है। ऐसे वहाँ पे नारकी में परम अधार्मिक देव है, जिसके जैसे कर्म है उसके अनुसार दंड देने के लिए वो निमित्त बनते हैं। 15 वो और 10 भवनपति, जो ये देवियां हैं जो अधो भूमि के नीचे रहती है, जैसे हमारे जो अभी यहाँ पे पद्मावती की बहुत पूजा करते हो, ये कौन है? भुवनवासिनी है ना, भवनवासी देवी है। तो इस प्रकार की जो देवियां हैं वो देवी देवता जो है 10 भवनपति और 15 25 ये हो गए। वाण व्यंतर 10 जम्बक और 16 व्यंतर, 10 जम्बक और 16 व्यंतर, ये मिला करके हो गए 26। 10 ज्योतिषी, सूर्य चंद्र ग्रह नक्षत्र तारा, इन 5 के चर और अचर, दो तरह के सूर्य चंद्र नक्षत्र, एक तो है जो गति दे रहे हैं और एक है स्थिर, 5 चर और 5 अचर। 38 वैमानिक, 12 देवलोक के, 9 लोकांतिक के, 12 9 21, 9 ग्रैव्यक, 21 और 9 30 और 3 किलविशी, 33 और 5 अनुत्तर विमान के, ये कुल मिलाकर के 38 भेद होते हैं। वापस बोलता हूँ, 12 देवलोक, 9 लोक लोकांतिक, जो भगवान जब दीक्षा लेने वाले आते हैं, होते हैं, उनका टाइम पकता है, तब लोकांतिक देव आते हैं कि प्रभु आप दीक्षा ग्रहण करो, अब समय आ गया है आपके संयम ग्रहण करने का। तो वो 9 लोकांतिक देव और 9 ग्रैव्यक, ये जो गर्दन का आकार है, इस आकार में 9 ग्रैव्यक देव रहते हैं। ग्रैव्यक का मतलब ही गर्दन का आकार, तो यहाँ पे 9 ग्रैव्यक रहते हैं। और 3 किलविशी, किलविशी कौन? दास प्रकार के देव, जैसे हमारे यहाँ पे सेवक सेविकाएं रखते हैं, ऐसे देवताओं के सेवा में जो दास दासी की तरह काम करना पड़ता है, सेवा में खड़ा रहना पड़ता है, जो आज्ञा बड़ा देव देता है उसकी पालन करना पड़ता है, वो किलविशी देव। और 5 अनुत्तर विमान, जो एक भव करेंगे और सीधा मोक्ष। अहमिंद्र, उनके ऊपर कोई इंद्र नहीं होता है, स्वयं वो भगवान के समोसरण में जाते हैं, खुद आराधना में रहते हैं, खुद अपने सब ये सम्यक क्षयिक सम्यक होते हैं, एका भवतारी होते हैं, भव एक भव करेंगे और सीधे मोक्ष चले जाएंगे। वो अपनी स्वस्थिति में, भले इनकी सबसे लंबी आयु है, पर वो किसी पर चिंतन में, पुद्गलों में समय नहीं खोते हैं, अपने स्वस्थिति में रहते हैं। तो 5 अनुत्तर विमान, ये कुल 38 भेद, कुल मिलाकर के नरक के 14, तिर्यंच के 48, मनुष्य के 330, देवता के 198, 563 भेद किसके हैं ये?
ये जीव के भेद नहीं है। किसके भेद हैं? जीव राशि। जीव राशि के भी नहीं है। किसके भेद हैं? जीव के रहने के स्थान जो मिलते हैं उनके भेद है। जीव तो एक ही है, अनंत जीव है और अभेद दृष्टि से सब जीव समान है, उनमें कोई अंतर, लेकिन उनको रहने के लिए जो स्थान मिलता है, कभी नारकी का, कभी तिर्यंच का, कभी देव का, कभी मनुष्य का, उस स्थान को जीव के रहने के स्थान की गणना कराइए, जीव की गणना नहीं कराइए। जीव कितने हैं? अनंत हैं। और सब जीवों का गुण कैसा है? एक समान है। ये भेद विज्ञान करना। अब आपको बारीकी से भेद करना है। सूक्ष्म दृष्टि से, स्थूल दृष्टि से हमने जीव के भेद कर दिए, लेकिन वास्तव में देखे जाएंगे, आत्म दृष्टि से देखेंगे, भेद ज्ञान से देखेंगे, तो ये जीव के भेद नहीं है, जीव के रहने के स्थानों के भेद हैं। जहाँ जहाँ उदय कर्म के अधीन जीव को जाना पड़ता है, वहाँ वहाँ पर जीव कुछ काल के लिए पड़ाव रूप में रहता है। पाँच सौ तिरसठ पड़ावों में हम सब यात्रा करते करते वहाँ पे रहे हैं, गए हैं, स्थान बदले हैं, और जिस दिन सारे कर्म क्षय कर देंगे, मिथ्यात्व को तोड़ देंगे, सम्यक को परिपक्व कर लेंगे, भेद विज्ञान में परिपक्व हो जाएंगे, केवल ज्ञान पा लेंगे, आयुष कर्म को भी तोड़ देंगे, निर्वाण को प्राप्त करेंगे, तो फिर कौन सा भेद में जाएंगे? सिद्ध, सिद्ध भगवान। तो जीव के दो ही भेद, संसारी और सिद्ध। ये संसारी जीव के पाँच सौ तिरसठ भेद रहने के स्थानों के हैं, अलग अलग गतियों में, अलग अलग जातियों में, अलग अलग योनियों में, जहाँ जहाँ जाकर के पड़ाव डालता है। जैसे अभी हम यहाँ पे पड़ाव डाल के ठहरे हुए हैं, आप कहीं और जगह पड़ाव डाल के ठहरे हुए हैं, तो ये सब पड़ाव जीव के भेद नहीं है, जीव को रहने के स्थान है, समय समय पर कर्माधीन मिलते हैं। और जहाँ जीव जाके रहता है उसमें जो निमित्त बनते हैं उनको क्या बोलते हैं? अजीव राशि बोलते हैं। अजीव राशि के कितने भेद हैं? तो पाँच सौ साठ भेद। अरूपी अजीव के तीस भेद और रूपी अजीव के पाँच सौ तीस भेद। अरूपी अजीव में कौन है? धर्मास्तिकाय, अधर्मास्तिकाय। धर्मास्तिकाय के तीन स्कंद देश प्रदेश, अधर्मास्तिकाय के तीन स्कंद देश प्रदेश, आकाशास्तिकाय के तीन स्कंद देश और प्रदेश। स्कंद यानी बड़ा समूह, देश यानी उसका एक हिस्सा, प्रदेश यानी उसका एक सबसे छोटा अणु। इनकी ये कल्पना करके बताया, एक्चुअल में तो अरूपी हैं, इनके कोई भेद प्रभेद होते नहीं, लेकिन समझाने के लिए बताए हैं कि ये मान लीजिए स्कंद इतना बड़ा है तो उसमें से इसका एक हिस्सा है। समझाने के लिए शास्त्र का कहते हैं, एक लड्डू एक स्कंद है, स्कंद में से एक बूंदी का दाना एक देश है या छोटा सा टुकड़ा, और उसमें से लास्ट बूंदी का जो कण है वो क्या है? उसका प्रदेश है। ऐसे कल्पना करके तीन तरी नौ भेद किए। और दसवां भेद है काल का, क्योंकि काल के कोई प्रदेश नहीं है तो उसके स्कंद देश प्रदेश नहीं किए। धर्मास्तिकाय, अधर्मास्तिकाय, आकाशास्तिकाय, काल के इनके द्रव्य, क्षेत्र, काल और भाव और गुण, पांच चौकू बीस भेद, ये अरूपी अजीव के कुल दस और बीस तीस भेद होते हैं। नौ भेद ऊपर, दसवां काल और द्रव्य क्षेत्र काल भाव से बीस भेद से तीस भेद। रूपी अजीव जो आपको आंखों से दिखता है, रूपी का मतलब क्या है? इन चर्म चक्षुओं से देख सकते हो, या आपके चर्म चक्षु से नहीं दिख रहा है लेकिन केवल ज्ञानियों को दिख रहा है। आपको क्या नहीं दिखता है और केवलियों को दिखता है? बोलो, पुद्गलों में आपको क्या नहीं दिखता? कई बार अरिहंतवाणी में आया है, आपको कर्म बंधते हुए नहीं दिखते हैं, कर्म क्षय होते हुए नहीं दिखते, क्योंकि कार्मण पुद्गल इतने सूक्ष्म हैं जो आपको नहीं दिखते हैं पर केवलियों को दिखते हैं कि आप वर्तमान क्षण में विभाव में जाके आपने कितने कर्म के ढेर बांध लिए और इतनी देर आप स्वभाव में रहे तो कितने कर्म आपने क्षय कर लिए। आप अनुमान लगा सकते हो, लेकिन एक्यूरेट कितने कर्म बांधे और कितने कर्म क्षय किए वो प्रत्यक्ष दिखते किसको हैं? केवलियों को दिखते हैं, हमारे को इन चर्म चक्षुओं से नहीं दिखते। पर वे है वे भी अजीव राशि के ही भेद है कार्मण शरीर। वर्ण गंध रस स्पर्श अजीव के पाँच सौ तीस भेद, काला नीला लाल पीला श्वेत, प्रत्येक के दो गंध, पांच रस, आठ स्पर्श और पांच संस्थान, इन बीस भेदों से गुणा करने पर सौ भेद बनते हैं। यानी प्रत्येक में पांच रंग में दो भेद किए गंध के, सुरभि गंध और दुर्भि गंध, पांच रस खट्टा मीठा कड़वा कसायला तीखा, और आठ स्पर्श हल्का भारी ठंडा गरम खुरदरा सुआला, है ना। ये जो आठ भेद है और उप इसके साथ संस्थान यानी शेप, जिस शेप जैसे भी मेरे शरीर का ये संस्थान है, इस टेबल का ये संस्थान है, इस इसका ये संस्थान है, ऐसे जो संस्थान है वो संस्थान की अपेक्षा से पांच भेद, तो गुणा करने पर सौ भेद बनते हैं। ऐसे ही गंध के गंध दुर्गंध पांच वर्ण पांच रस और आठ स्पर्श और पांच संस्थान, इनके तेईस भेद बनते हैं और तेईस भेद बनते हैं। और रस पांच, तीखा कड़वा कसेला खट्टा मीठा, ऐसे मिला करके इसके भी सौ भेद बन जाते हैं। स्पर्श के आठ और इन तेईस भेदों से गुणा करने पर दो सौ अड़तीस और एक सौ चौरासी भेद होते हैं। संस्थान परिमंडल, इनके भी सौ भेद बनते हैं। इस प्रकार कुल मिलाकर अजीव राशि के पाँच सौ तीस और तीस कितने हो गए? पाँच सौ साठ भेद और उनके पाँच सौ तिरसठ। ये पाँच सौ साठ भेद किसके हैं? अजीव में अजीव राशि के हैं और तीस अरूपी अजीव के हैं और पाँच सौ तीस पुद्गल के हैं। किसके हैं? और हमारे साथ सबसे ज्यादा चिपका हुआ कौन है? ये जानने का क्या फायदा? ये आपको इतना सारा समझा है, इसका फायदा क्या?
जब भी काला, नीला, लाल, पीला, सफेद किसी रंग में अटक जाओ तो वहां पे भेद ज्ञान करना, ये क्या है, ये जीव है कि अजीव है, अजीव स्व है या पर है, पर है पराया है। बार बार का पिंड पराया मानो, मतलब पराये का भेद करो, कितना कितना गहरे में जाके पराया मानना है। हर एक पुद्गल जीव को छोड़ करके जो भी पुद्गल जहाँ पे रह रहा हूँ, जहाँ पे व्यवहार कर रहा हूँ, जिनके साथ रह रहा हूँ, जो भी धन है, राशि है, अन्य है, रंग है, रूप है, खाना है, पीना है, रहने वाले रिश्ते नाते संबंधी, सब में पुद्गल को भेद करते जाओ और उनमें जीव देखो, अपने में जीव देखो, जीव को जीव का तो अभेद करो और जड़ जड़ का भेद करते रहो। ये भेद ज्ञान में आपको परिपक्वता लानी है, पूर्णता लानी है। उत्तराध्ययन का छत्तीसवां अध्ययन पूरा इसी दो भेद के ऊपर है, जीव और अजीव राशि, है ना। वहां पे भेद कराया पूरा। हम लोगों ने खाली ये सूत्र बना करके आचार्यों ने हमारे को निकाल करके सूत्र दे दिए ताकि शॉर्ट में तुम याद कर लो। जब भी तुम साधना करने बैठोगे तो भेद करने में ये तुमको क्या होगा, उपयोग लगाने में देर नहीं लगेगी, तुरंत आप वहां पे भेद कर लोगे। मैं कहीं अटक तो नहीं रहा हूँ, कहीं फंस तो नहीं गया हूँ, कहीं भ्रमित तो नहीं हो गया हूँ, क्योंकि भ्रमित होने के मोह के मिथ्यात्व के संस्कार बड़े हैं, लेकिन इनमें से भेद करते जाओगे तो इस भ्रमित से, ब्रह्म से, मिथ्यात्व से, मोह से बाहर निकलने में देर नहीं लगेगी। यहाँ तक मैंने देखा कि ये सारा का सारा द्रव्यानुयोग का विषय था अधिकांश, पहले बोल से लेकर के इक्कीस बोल, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस भेद जो है वो चरणानुयोग का विषय है। चरणानुयोग का मतलब समझते हैं, चार योग है, द्रव्यानुयोग, गणितानुयोग, कर्णानुयोग और कथानुयोग और चरणानुयोग। कथाओं में कहानियां होती हैं, द्रव्य में जीव अजीव के ऊपर भेद होता है, और द्रव्यानुयोग गणितानुयोग में मैथमेटिक्स है। आकाश में सूर्य उदय अस्त कहाँ, जितना भी ज्योतिष विभाग है वो सब गणितानुयोग में आता है। और उसके बाद में चरणानुयोग में आचरण करना, हे गेय और उपादेय। गेय में तो हमने द्रव्य के बारे में सब जानकारी ले ली, गेय में हे में जो त्यागने योग्य उसका त्याग कर दिया, तो आचरण कैसे करना, तो उपादेय में, उपादेय में क्या है, बारहवें बोले श्रावक जी के कितने व्रत हैं, बारह। अगर आपने सम्यक ले ली, जड़ और जीव का भेद कर लिया, आप सम्यक ही बन गए। तो अब आचरण में लाने के लिए अगर आप साधु नहीं बन सकते हो तो श्रावक रूप में तीर्थ में आ जाओ और वहां बारह व्रत का आचरण करो। बारह व्रत में क्या है, मिथ्यात्व के बाद कर्म आने का रास्ता, कर्म आने के पांच रास्ते हैं, मिथ्यात्व, अव्रत, प्रमाद, कषाय और अशुभ योग। तो अव्रत के सामने हमारे व्रत क्या है, अव्रत के सामने व्रत, व्रत में साधु के व्रत पांच महाव्रत, श्रावक के लिए बारह अणुव्रत। ये बारह अणुव्रत की डिटेल बाईसवें बोल में थी, जहाँ पे श्रावक को पांच अणुव्रत जो मूल है वो ग्रहण करने, तीन गुण व्रत हैं जिसमें और आपके व्रतों में और सुगंध आए तो उसका श्रृंगार, और चार शिक्षा व्रत है जो आपकी साधना है, जो हम सामायिक आराधना, ध्यान, भेद विज्ञान, पोषध आदि जो करते हैं वो सब आत्मा को केंद्रीभूत होकर के पोषण है, तो आत्मा के पोषण के लिए सारे। और पांचवा जो महाव्रत है तेईसवें बोल में जो है पंच महाव्रत है। साधु जी के कितने महाव्रत है? पंच महाव्रत। मूल रूप में पांच महाव्रत, उसके बाद उनके उत्तर गुण है, तो वो भी आचरण करने हैं। और चौबीसवें बोल में क्या है? मैथमेटिक्स है, इसमें उलझ जाते हैं कैसे करें क्या करें। बहुत सरल है ये कि ये जो व्रत हैं श्रावक के और साधु के, वहां पे कर्म आने के रास्ते कितने हैं, कितने कितने रास्तों से कर्म आते हैं। अंक ग्यारह बारह तेरह, अंक इक्कीस बाईस तेईस, अंक इकतीस बत्तीस तैतीस, तीन चीजें समझ में आ गई तो यानी करण और योग रास्ते आने की ये तीन तरी ही है। एक करण एक योग से, एक करण दो करण एक योग से, दो, दो करण तीन योग से, है ना। तो जैसे जैसे कर्म आते हैं उन कर्म को रोकना कैसे, है ना। तो कर एक तो हो गए द्रव्य रूप से व्रत ले लिया, एक भाव रूप से हमारे कितने भांगे बनते हैं, अब मन में जाके देखो। Acharya भगवान पधारे हैं, इसकी डिटेल चर्चा फिर यथा समय कर।